ट्विंकल खन्ना ने पोस्टर दिखाकर की अपनी फिल्म मेला की बुराई, कहा इसने एक दाग छोड़ा है। फिल्म को याद करते हुए उन्होंने एक ट्रक के पीछे की तस्वीर शेयर की है, जिस पर फिल्म का पोस्टर नजर आ रहा है। शेयर करते हुए ट्विंकल ने लिखा है, मेरा मानना है कि कुछ चीज़ें टाइमलेस यानी समय की सीमा से परे होती है। यह आज मेरे मैसेज पर आया। इसके सिवा मैं क्या कह सकती हूँ कि मेला ने निश्चित रूप से मुझ पर और बाकी देश पर एक दाग छोड़ा है। आप इसे जैसा देखना चाहते हैं देखें। इससे पहले भी ट्विंकल खन्ना मेला का मजाक उड़ा चुकी है। लक्ष्मी को ओटीटी पर रिलीज करने से नाराज हैं सिनेमाघर वाले। अक्षय कुमार की फिल्म लक्ष्मी को जब सीधे ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करने से सिनेमा घर वालों को बुरा लगा। पहली बार इतने बड़े स्टार की फिल्म सीधे सिनेमा घरों से पहले ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दिखाई दी गई। दिवाली के त्योहारों पर इस फिल्म से अच्छी कमाई की उम्मीद सिनेमा घर वालों की थी। सिनेमा घर वाले इस बात के लिए भी राजी थे कि आप भले ही ओटीटी प्लेटफॉर्म पर फिल्म रिलीज करो, लेकिन साथ ही सिनेमा घर में भी इसे रिलीज करने की इजाज़त दे दो, ताकि वे भी कुछ कमा सके, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। फिर भी दिखाई गई सिनेमा घरों में फिल्म लक्ष्मी। खबर आई है कि भारत में कुछ सिंगल स्क्रीन सिनेमा घर वालों ने लक्ष्मी फिल्म अपने थिएटर में दिखा दी। उन्होंने फिल्म को कॉपी कर पेन ड्राइव के जरिए फिल्म का प्रदर्शन सिनेमा घर में किया। यह पूरी तरह गैर कानूनी है क्योंकि फिल्म के थिएटर के राइट्स बिके ही नहीं हैं। सिनेमा घर वालों ने टिकट बेची और पूरी रकम खुद रख ली। दर्शकों को पता ही नहीं चला कि वे जो फिल्म देख रहे हैं वो पायरेटेड है। देखना यह है कि फिल्म के निर्माता अब क्या कदम उठाते हैं। अक्षय की फिल्म लक्ष्मी ने फैंस को किया निराश, आने वाली फिल्मों से है उम्मीद। अक्षय की हालिया रिलीज फिल्म लक्ष्मी काफ़ी समय से दर्शकों के बीच चर्चा का विषय बनी हुई थी। फिल्म में निस्संदेह अक्षय कुमार ने अपनी एक्टिंग स्किल से एक बार फिर से सभी का ध्यान आकर्षित किया, पर लगता है कि फिल्म की कहानी दर्शकों को कुछ ज़्यादा रास नहीं आई और लक्ष्मी को ऑडियंस का ठंडा रिस्पॉन्स मिला। मगर अक्षय के फैंस के लिए निराश होने की कोई बात नहीं है। अक्षय की और भी कई सारी फिल्में हैं जो कि रिलीज होने की तैयारी में है। दंगे के असली फोटो को Swara Bhaskar ने बताया photoshopped, बुरी तरह हुई troll. बिना जानकारी के कुछ भी कहना आपको मुश्किल में डाल सकता है। अभिनेत्री Swara Bhaskar के लिए यह बात एकदम सटीक बैठती है। वह कई बार किसी मुद्दे पर बिना जानकारी के कहती नजर आई हैं। कुछ ऐसा ही मामला फिर से सामने आया है। यहाँ भी वह सिर्फ अपने अंदाजे में राय बनाती दिख रही हैं।
स्वरा ने अपने ट्विटर अकाउंट से कुछ फोटोज शेयर की है, जिसमें कुछ मुस्लिम युवा अमर जवान ज्योति को तहस नहस करते दिख रहे हैं। उन्होंने इस फोटो के कैप्शन में लिखा है, घटिया photoshopped. लोग अब एक्ट्रेस की समझ पर सवाल उठा रहे हैं। कोई उन्हें गूगल करने की सलाह दे रहा है तो कोई एजेंडे के तहत ऐसा करने का आरोप मढ़ रहा है। फिल्म राजा हिंदुस्तानी के 24 साल पूरे, करिश्मा कपूर ने शेयर की प्यारी सी क्लिप। bollywood की खूबसूरत एक्ट्रेस में से एक करिश्मा कपूर ने कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया है। इन्हीं फिल्मों में से एक राजा हिंदुस्तानी की रिलीज के 15 नवंबर को 24 साल पूरे हो गए हैं। इस मौके पर करिश्मा कपूर ने social media पर खुशी जाहिर की। करिश्मा कपूर ने कैप्शन में लिखा, राजा हिंदुस्तानी के 24 साल पूरे। बड़ी हो गई है अपनी सलमान खान की बजरंगी भाईजान की क्यूट मुन्नी हर्षाली मल्होत्रा। आपको सलमान खान की सुपरहिट फिल्म बजरंगी भाईजान में मुन्नी का रोल निभाने वाली छोटी बच्ची तो याद होगी। इस बच्ची का नाम हर्षाली मल्होत्रा है और अब वह काफ़ी बड़ी हो गई है। हर्षाली ने social media पर अपनी कुछ हालिया तस्वीरें शेयर की हैं, जो रातों रात इंटरनेट पर वायरल हो रही है और लोग ताज्जुब कर रहे हैं कि मुन्नी इतनी बड़ी हो गई है। फिल्म के अलावा टीवी पर आ चुकी है नजर। बजरंगी भाईजान के बाद हर्षाली ने टीवी सीरियल कबूल है और लौट आओ त्रिशा में भी काम किया। अब फैंस हर्षाली की अगली फिल्म या टीवी सीरियल का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि हर्षाली ने अभी तक अपनी किसी अगली फिल्म या टीवी सीरियल की घोषणा नहीं की है। पहली और आखिरी ब्लॉकबस्टर फिल्म बन गई तानाजी, कोई नहीं कर सका मुकाबला। ढाई महीनों में रिलीज हुई फिल्मों में बात करें तो 10 जनवरी को रिलीज हुई Ajay Devgn starrer Tanhaji the unsung warrior ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। सिनेमा हॉल बंदी से पहले तानाजी अकेली फिल्म है जिसने बॉक्स ऑफिस पर बेहतरीन प्रदर्शन किया। इस फिल्म ने 280 करोड़ के आसपास लाइफ टाइम कलेक्शन कर लिया और अजय देवगन की सबसे सफल फिल्म बनी और साल की सबसे हिट फिल्म कही जा रही है।